सुनिल शेटी, अक्षे कुमार और परेश रावल स्टारर फिल्म हेरा फेरी बॉलिवुड की आइकोनिक फिल्मों में से एक है कॉमेडी में तो इस फिल्म ने महारत हासल की हुई है अब एक बार फिर फिल्म बड़े परदे पर कमाल दिखाने के लिए तैयार है दरसल फिल्म का सीक्वल पिछली कई महिनों से सुर्ख्यों में बना हुआ है इस सूपर हिट फ्रेंचाइजी की पिछली दो फिल्मों में अक्षे कुमार, सुनिल शेटी और परेश रावल में रोल में नजर आये थी कॉमेडी से भरपूर इस फिल्म को आज भी लोग देखना पसंद करते हैं तीसरे पार्ट को लेकर कई तरह की खबरे भी सामने आ रही है जिसमें से एक खबर ने फैंस को पूरी तरह से चौका कर रख दिया है दरसल इस बार हेरा फेरी तीन में अक्षे कुमार नहीं बलकि कार्टिक आर्यन राजू का किरदार निभाते हुए नजर आएंगे क्योंकि अक्षे कुमार फिल्म का हिस्सा नहीं रहेंगे जिसके बाद फैंस लगातार मांग कर रही हैं कि फिल्म में अक्षे कुमार की वापसी हो। वही अब इस फिल्म को लेकर सुनिल शीटी ने भी एहम जानकारी दी है। उन्होंने बताया कि राजू, श्याम और बाबू राउ के बिना हेरा फेरी के बारे में कल्पना नहीं की जा सकती। राजू के बिना श्याम नहीं और श्याम के बिना बाबू राव नहीं और तीनों के बिना हेरा फेरी नहीं। सुनिल की इस बात पर फैंस अंदाजा लगा रही हैं कि शायद फिल्म में अक्षे की वापसी हो सकती है। वही फैन्स की अपील के बाद मेकर्स भी अक्षे को मूवी में वापस लाने के लिए जुट गए हैं। बताया जा रहा है कि फिल्म को लेकर प्रडिूसर फिरूज नाडिया अडवाला ने अक्षे से दुबारा बातचीत की है। अब देखना यह है कि क्या हेरा फेरी तीन में अक्षे कुमार फिर से एंट्री लेंगे या कार्टिक आरेन ही राजु का किरदार निभाते हुए दिखेंगे।